नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army GK in Hindi and army running पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जीके के क्वेश्चनों को जो कि आपके army एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं और जो आने की संभावना उनकी बहुत ज़्यादा है। तो आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा दोस्तों, चाहे आप आर्मी जीडी की तैयारी कर रहे हो और दोस्तों जिनका एग्ज़ाम है 25 अप्रैल को और मई में भी एग्ज़ाम है जिनका और आगे भी एग्ज़ाम होते रहेंगे आर्मी के, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, चाहे आप लड़की हो या फिर लड़का, तो दोनों के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ये वीडियो रहेगा। तो सारे ही क्वेश्चनों को आपको सॉल्व करना है, कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठ जाइए और कितने क्वेश्चन आपको आते हैं ये ज़रूर नोट करिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और जो जो लोग भी नए हैं इस चैनल में तो उनसे कहूँगी कि आप इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन ज़रूर रखिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों आप वीडियो शुरू होने से पहले आप अपने दोस्तों जो भी इंडियन आर्मी की तैयारी करना चाहते हैं उनको ज़रूर शेयर करें, साथ ही आपके जो सोशल। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहला ही क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, मानस अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट आपका पहला क्वेश्चन है, मानस अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन है असम, गुजरात, कर्नाटक या फिर उड़ीसा। तो मानस अभ्यारण्य आपको पता है असम आपका राइट आंसर है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, समुद्र में ज्वार भाटा किस कारण आता है? अगला क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, समुद्र में ज्वार भाटा किस कारण आता है? तो इस ऑप्शन दिए हैं सूर्य के आकर्षण से, चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण से या फिर गुरुत्वीय त्वरण से या इनमें से कोई नहीं। तो समुद्र में ज्वार भाटा किस कारण आता है? तो आपका राइट आंसर है चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण से। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, भारत का प्रथम हथियार संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो भारत का प्रथम हथियार संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो ऑप्शन आपके दिए हैं पश्चिम बंगाल, ओडिशा, हरियाणा या फिर पंजाब। तो इसका सही आंसर है ओडिशा आपका बिल्कुल सही आंसर है, ओडिशा आपका बिल्कुल सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया है? भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो ऑप्शन है आठ, चौदह, बाईस या फिर तेईस। इसका सही आंसर है बाईस। भारतीय संविधान के कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया है? बाईस आपका बिल्कुल सही आंसर है, बाईस आपका बिल्कुल सही आंसर है। और भा, जो भाषा है वो किस अनुसूची में उनका वर्णन है? तो आठवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो भाषाओं से। तो आप याद रखिए, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ऑप्शन है गंगा, महानदी या फिर यमुना या गोदावरी। इसका सही आंसर है, आपका बिल्कुल सही आंसर है महानदी। महानदी आपका बिल्कुल सही आंसर है। हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? महानदी आपका बिल्कुल सही आंसर है, महानदी। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट, आगरा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? आगरा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ऑप्शन है सतलज, यमुना या फिर महानदी या गोदावरी। आगरा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो सतलज दिया है, यमुना है, महानदी या फिर गोदावरी। इसका सही आंसर आपका है यमुना। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आगरा किस नदी पर बसा हुआ है? यमुना आपका बिल्कुल सही आंसर है, यमुना बिल्कुल सही आंसर है। अगला इसी से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि लखनऊ किस नदी के किनारे बसा हुआ है? लखनऊ बसा है आपके गोमती नदी के तट पर, गोमती नदी के तट पर। और इसी के अलावा जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूरत। सूरत किस नदी के बस, बस किस नदी के तट पर बसा हुआ है? तो सूरत जो है वो ताप्ती नदी, आप याद रखिए सूरत ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, प्रथम मुगल सम्राट कौन था? प्रथम मुगल सम्राट कौन था? तो ऑप्शन है अकबर, औरंगजेब, हुमायूं या फिर बाबर। तो इसका सही आंसर है बाबर। और इसी से क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। बाबर आपका आंसर है, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? और प्रथम मुगल सम्राट भी आपका बाबर ही है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, मेघालय की राजधानी स्थित है। मेघालय की राजधानी कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन है दिसपुर, कोहिमा, गंगटोक या फिर शिलोंग। मेघालय की राजधानी आपको पूछा है।
तो आपका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन, आपका बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर असम। दिसपुर जो है वो असम की राजधानी है, असम की राजधानी है दिसपुर। कोहिमा जो है वो नागालैंड की राजधानी है, नागालैंड की आपकी राजधानी है कोहिमा। तो आपका बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर है शिलोंग। मेघालय जो है वो उसकी राजधानी है शिलोंग, मेघालय की राजधानी है शिलोंग। और यहाँ पे गंगटोक आपके ऑप्शन में है तो सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। तो आपके समझ आया होगा कि असम जो है, असम की राजधानी है दिसपुर, कोहिमा जो है वो नागालैंड की राजधानी है, गंगटोक सिक्किम की, तो मेघालय की राजधानी है शिलोंग। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है बांग्लादेश कब पाकिस्तान से अलग हुआ था? बांग्ला पा, बांग्लादेश कब पाकिस्तान से अलग हुआ था? तो ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पैंसठ या फिर उन्नीस सौ बहत्तर। तो इसका आपका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकहत्तर आपका बिल्कुल सही आंसर है। बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हुआ उन्नीस सौ इकहत्तर आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल आपसे पूछा है कौन था? तो ऑप्शन है सी राजगोपालाचार्य, लॉर्ड माउंटबेटन या फिर लॉर्ड विलियम बेंटिंक या फिर लॉर्ड केनिंग। इसका सही आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल थे आपके लॉर्ड माउंटबेटन। और इसी के साथ ही जो राजगोपालाचार्य थे वो हैं आपके स्वतंत्र भारत के अंतिम भारतीय गवर्नर थे, अंतिम भारतीय गवर्नर थे सी राजगोपालाचार्य यानी कि चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य। और स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? तो इसका आंसर आपका है चंद्रगुप्त का पुत्र बिंदुसार और आपका जो है चंद्रगुप्त मौर्य का पोता जो था अशोक। तो दोनों ही आपके यहाँ पर दो क्वेश्चन यहाँ पर आपके बन गए हैं। चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी या फिर उसका पुत्र कह सकते हैं तो बिंदुसार था, और चंद्रगुप्त का पोता यहाँ पर पूछा यानी कि उसके पुत्र का पुत्र अशोक आपका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, श्रीलंका की मुद्रा क्या है? श्रीलंका की मुद्रा क्या है? तो ऑप्शन दिए हैं डॉलर, रुपया, टका या फिर क्यात। तो ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर है रुपया। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन दिए हैं बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर गोवा। इसकी सही आंसर आपका है, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? राजस्थान आपका बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों राजस्थान की राजधानी की बात करें तो इसकी राजधानी है जयपुर। राजस्थान की राजधानी है जयपुर और जयपुर को पिंक सिटी के भी नाम से जाना जाता है। जयपुर को पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। इसी के अलावा यहाँ पर गोवा है तो गोवा की याद राजधानी आप याद रखिए पणजी गोवा की राजधानी है। पणजी गोवा की राजधानी है। और बिहार की राजधानी पटना आपका बिहार की राजधानी है पटना। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ आया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन दिए हैं आपके चित्तरंजन दास, लियाकत अली खान, अब्दुल गफ्फार खान या फिर राजा राम मोहन राय। तो सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन दिए हैं आपके चित्तरंजन दास, खान अब्दुल गफ्फार खान, राजा राम मोहन राय या फिर लियाकत अली। इसका सही आंसर है खान अब्दुल गफ्फार खान। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। इसी के अलावा आपके ऑप्शन में है राजा राम मोहन राय। तो इन्होंने सती प्रथा बंद करवाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो सती प्रथा का संबंध किससे है? तो राजा राम मोहन राय से। अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, राजतरंगिणी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? राजतरंगिणी की पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ऑप्शन है कालिदास, हेरोडोटस, तुलसीदास या फिर कल्हण। तो इसका सही आंसर है कल्हण आपका बिल्कुल सही आंसर है। राजतरंगिणी पुस्तक जो है वो कल्हण के द्वारा लिखी गई है, जिसमें कि जम्मू कश्मीर के इतिहास का वर्णन मिलता है। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। उम्मीद है आपने सारे ही क्वेश्चनों को बहुत अच्छे से किया होगा, सारे ही क्वेश्चन आपके सही हुए होंगे। तो दोस्तों आप इसी लगन, इसी जोश जुनून के साथ अपनी तैयारी करते रहिए। और जिनका एग्ज़ाम 25 अप्रैल को, आगामी 25 अप्रैल को है या फिर उसके बाद कोई भी किसी भी डेट को आपका एग्ज़ाम है, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। ऐसे ही आप हमारे साथ बने रहिए, अपनी तैयारी अच्छे से करिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।